नमस्कार मैं हूँ अन्जी चौर और आप देखरें फ्रेंड डालेंगे इसने पहले आया नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर स्वर्गिये पत्रकार चक्रेश जैन के यहां राश्टिये पत्रकार कल्यार परिसद का प्रतिनिधी मंडल पहुचा राश्टि पत्रकार कल्यार परिसद मद्य प्रतिनिधी के द्वार साहगड में पत्रकार चक्रेश जैन को जिंदा जलाने से हुई मौत के बारे में बिस्तान से जानकारी हासिल करने के लिए संगतन के पद आधिकारियों के साथ पत्रकारों का दल साहगड पहुचा जिसमें नगर के नागरिक यो पत्रकार बंदू उपस्तित रहे पत्रकारों ने उस जोपड़ी का भी निरिच्छड किया जहां पर चक्रे जैन को पेट्रोल डाल कर आग लगाया गया था वह स्थान सागड से लगबख 4-5 किलो मीटर दूर है इसके बाद पत्रकारों के दल ने सागड के कई लोगों से मुलाकात कर इस घटना के संबंद बिस्तान से जानकारी प्रात की जानकारी में ग्राम वासियों ने बताया कि पत्रकार चक्रे जैन एक बहुत ही इमंदार पत्रकार थे और वह अपनी लेखनी के मध्यम से साथ के कारियले में हो रहे भ्रष्टाचार को लगातार उजागर कर रहे थे जिससे कई सास्की एद्धकारियों की नौकरी का खत्रा मनरा रहा था अपनी नौकरी बचाने के लिए एक साजिस के तहक कुछ लोगों ने पत्रकार जी को सुनोजित तरीकों से पिट्रोल डाल का राग लगा दी राष्टिये पत्रकार कल्ले और प्रिशत के राष्टिये महा सचिव पुस्पेंज सकसेना यो राष्टिये संगेटरन सचिव सुनील जैन बुंदेल खंड महा सचिव सौरव खरे पत्रकार महेंदर सिंग देवेंदर साहु सुनील यो वरिष्ट पदाधिकारी सही सभी पत् पत्रकार के परिजनों को आर्थिक सहाथा उपलब्द कराएं। राष्टिय पत्रकार कर लेयर परिशाथ के तरफ से रूप ने पांश हजार की सहाथा रास भी प्रदान की गई। यह पत्रकार साथी चक्रेजर की मूर्ती सागण में लगाए जाने का निडर भी लिया इस घटना क्रम की जाज करारोपियों को सज़ा दिलाने योग परिजनों को आर्थिक सहाथा उपलब्द कराने के संबंद में मानिय मुखमंत्री जी के ग्या नाम ग्यापन पत्र भी सुपा गया। हम सारे पत्रकार साथी जो हैं पुलिस डिपार्टमेंट से आई जी एसपी बहुद ऐसे मानी मुख्यमंत्री बहुद ऐसे इन सबसे अनुरोद करके इस मामले को बहुत गंभीरता से लेंगे और जो दोशी व्यक्ति हैं को किसी भी कीमत पर नाम बगसा जाए इसका प्रया